दोस्तों इंस्टाग्राम की कोई भी रील हो सेव तो हो जाती है, लेकिन गैलरी पर दिखाई नहीं देता है। ये प्रॉब्लम का सलूशन लेकर आए हैं तो आप लोग अपने इंस्टाग्राम की किसी भी रील को अपने गैलरी पर सेव कर सकते हैं और उसको कहीं पर भी, कहीं पर भी स्टेटस के तौर पर यूज़ कर सकते हैं। तो चलते हैं, हम आपको दिखाने वाले हैं पूरा पूरा प्रोसेस। तो आप लोग वीडियो को लास्ट तक देखना और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, क्योंकि हम आपको स्टेप बाय स्टेप बताने वाले हैं। इसके लिए सबसे पहले आपको अपने इंस्टाग्राम को ऑन कर लेना है और रील वाले ऑप्शन पर चले जाना है। जैसे ही रील ऑन हो जाएगा तो यहाँ पर आपको करना क्या है, यहाँ पर एक शेयर का ऑप्शन दिखाई देगा रील पर, आपको क्लिक करना है। आपको किसी को शेयर नहीं करना है। यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई देगा ऐड स्टोरी का, तो आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर जैसे ही आप क्लिक करोगे लोडिंग दिखाई देगा। इसके बाद आपको इस टाइप से दिखाई देगा, तो ऊपर आपको एक थ्री डॉट्स का ऑप्शन दिखाई देगा, आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है और आपको सेव वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। आप पहले भी यहाँ तक करते होंगे, लेकिन इसके आगे का प्रोसेस है कि आप गैलरी पर कैसे देखेंगे। तो सेव हमें कर देना है। यहाँ पर सेव होने का प्रोसेस स्टार्ट हो गया है। वीडियो हमारा सेव हो चुका है। इसके बाद में आपको एक काम करना होगा, आपको अपने गूगल फाइल पर जाना है, जो कि फाइल इस टाइप का दिखाई देगा। आपको इस पर क्लिक कर देना है। सबके मोबाइल में होता है। तो आप जाइए अपने फाइल वाले ऑप्शन पर, फाइल वाले ऐप पर, और फाइल पर जाने के बाद आपके यहाँ पर मूवी या फिर वीडियो का ऑप्शन दिखाई देगा। आप फोल्डर चेक कर लेना, ठीक है। अपने फाइल पर अपना फोल्डर एक चेक कर लेना, या तो मूवी वाला फोल्डर या तो फिर वीडियो वाला फोल्डर। आपको चेक करने के बाद में यहाँ पर जो हमारी रील थी, तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर सेव हुई है। तो इसको करना क्या है, इसको देर तक क्लिक करके इसको सिलेक्ट कर लेना है। जितने भी आपने रील सेव की होंगी सभी यहाँ पर आपको दिखाई देंगी, ठीक है। तो आपको इस टाइप से कर लेना है। मैं दिखाने के लिए सिर्फ एक ही सिलेक्ट किया हूँ, तो आपको कर लेना है। फिर वो आपको थ्री डॉट्स पर क्लिक कर देना है। इसके बाद में आपको कॉपी, कॉपी टू का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर आपको क्लिक कर लेना है। फिर आपको इंटरनल स्टोरेज का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर आपको क्लिक कर लेना है और कॉपी हेयर पे ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। और ये आपके सीधा गैलरी पर पहुंच गया होगा। चलते हैं हम अपनी गैलरी ऑन करते हैं। गैलरी का ऑप्शन जैसे ही ऑन होगा तो हम आपको दिखाएंगे जो हमारा वीडियो था। ये आप देख सकते हैं कि हमारा वीडियो यहाँ पर आस आ गया है, ठीक है। ऐसे आप कर सकते हैं। आपको वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना और अपने सभी दोस्तों को शेयर कर देना।